तो यार अभी just Ant-Man and the Wasp Quantumania देखकर आया हूँ एंड जब रॉटन टोमेटोज पे क्रिटिक्स ने इसको 50% की रेटिंग दी तो थोड़ा लगता है कि भाई क्या सच में इतना बुरा बना दिया है। चलो डिटेल में बात करते हैं बिना किसी स्पॉइलर के। और हाँ, इस वीडियो में आपको दूंगा 5000 के giveaway जीतने का मौका, तो एंड तक जरूर देखना। तो हाँ, जब रॉटन टोमेटोज पे 50% की रेटिंग देखी तो फील हुआ कि लगता है मार्वल खत्म, शायद इन्होंने सच में बहुत ज्यादा खराब मूवी बना दी है।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।
फिर रियलाइज हुआ कि she Hulk जैसे बेकार सीरीज को क्रिटिक्स ने 75% दिया था और मैन ऑफ स्टील जैसे ऑसम मूवी को इन्होंने 56% दिया था। तो एक बात तो तय है कि भाई क्रिटिक्स की बिल्कुल नहीं सुनने का, और ये मूवी बिल्कुल इस बात को प्रूव करती है। हाँ, ये बात भी है कि ये मूवी ऐसा कोई मास्टरपीस नहीं है जिसमें एक भी मिस्टेक नहीं है, कोई कमी नहीं है। इससे बहुत ज्यादा बेटर एमसीयू मूवीज बन चुकी हैं, लेकिन फॉर श्योर 50% जितनी बुरी मूवी नहीं है। मेरे लिए तो ये काफी इंटरटेनिंग मूवी रही। चलो थोड़ा डिटेल में बात करते हैं कि क्या क्या अच्छा लगा और क्या क्या बुरा। पहले स्टोरी की बात करें तो ट्रेलर से जो आपने स्टोरी का अंदाजा लगाया होगा या इवन मेरा ब्रेकडाउन देखा होगा तो यहाँ कुछ वैसा ही हुआ है। कैसी के चलते Ant-Man अपने पूरे फैमिली के साथ क्वांटम रेल्म में फंस गया। उसकी मुलाकात कैंग से हुई और कैंग ने उसको फोर्स किया उसकी हेल्प करने के लिए। बेसिकली यहाँ Ant-Man एंड कैंग दोनों ही क्वांटम रेल्म में फंसे हुए थे और दोनों ही एक दूसरे के हेल्प के भरोसे थे। अब यार मतलब जैसे अपना Ant-Man क्वांटम रेल्म की दुनिया में फंस गया है तो ये सब मुझे याद दिलाता है एक सिमिलर ऑडियो सीरीज Shoorveer की, जिसे एक फ्रेंड के कहने पे मैंने सुनना शुरू किया था और अब मैं इसे बिंज लिसन कर रहा हूँ। Ant-Man की तरह स्टोरी का सुपर हीरो वीर भी एक प्लेनेट पर अटक गया है। अपने परिवार को बचाने के लिए इसे जरूरत थी पैसों की, बट अनफॉर्चुनेटली इसकी लाइफ में कोई आयरन मैन जैसा मिलीनियर दोस्त नहीं है। पर हाँ, डॉक्टर हैंक पिम जैसा एक साइंटिस्ट डॉक्टर खुराना इसे एक प्लेनेट पर भेज देता है जहां सरवाइव करने पर इसे करोड़ों रुपए मिलेंगे। टेलीपोर्ट होकर उस प्लेनेट टाइटन पर जाने के बाद वीर को पता चलता है कि बॉस यहाँ सरवाइव करना तो मुश्किल है। वो यहाँ जानवरों को मारकर उनकी सुपर पावर्स एब्जॉर्ब करता है और एक एलियन की गैंग का लीडर बन जाता है। लोग इसे हीरो वर्शिप करते हैं, जो आपको ब्लैक पैंथर की याद दिलाता है। यहाँ एक ऐसी खतरनाक फाइट होती है जिसमें वीर अपनी इंटेलिजेंस और सिर्फ 50 लोगों की आर्मी बनाकर 5000 एलियन को हराकर उन्हें स्लेव बना देता है। पर इस प्लेनेट पे ये टकरा जाता है एक और गैंग लीडर अवनी शेरगिल से।
मुझे भी तुम्हारी तरह पृथ्वी से यहाँ भेजा गया है, लेकिन लेकिन इस ग्रह का एक सच है जो साइंटिस्ट हमें नहीं बताते, क्योंकि उस सच को जानने के बाद कोई हिम्मत नहीं करेगा यहाँ आने की।
लेकिन क्या? कौन सा सच?
आखिर क्या थी उस ग्रह की सच्चाई? कौन थी वो लड़की? क्या वीर को उस पर भरोसा करना चाहिए? क्या वो पृथ्वी पर वापस जा पाएगा?
तो इस टाइटन प्लेनेट की सच्चाई क्या है? वीर रहेजा क्या वाकई पृथ्वी पर वापस जा पाएगा? ये सारे जवाब तो pocket fm की ऑडियो सीरीज Shoorveer को सुनकर ही मिलेंगे। 5000 का giveaway जीतने के लिए आपको बताना है कि वीर kis episode में सबसे पहली बार devil's soul haasil karta hai। ये जवाब और एपिसोड का स्क्रीनशॉट आपको भेजना है pocket fm की instagram आईडी पर। Shoorveer और pocket fm की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दे दी है। हाँ, तो मैं बता रहा था कि ये ड्रॉबैक मूवी का जरूर है कि जो ट्रेलर में स्टोरी है वही मूवी में ही है, विद छोटे मोटे ट्विस्ट जो कि उतने मैटर नहीं करते। इन शॉर्ट बोलूं तो कोई डिनाई नहीं कर सकता कि स्टोरी प्रेडिक्टेबल तो है, बट जिस वे में सब कुछ प्रेजेंट किया गया है, आप ये सब जो बड़े स्क्रीन पे देखते हो स्पेशली जिस वे में क्वांटम रेल्म को दिखाया गया है वो बहुत ही औसम लगता है। बोलूं तो visually stunning but with basic predictable plot. Story आपको वैसा कुछ मेजर ट्विस्ट से भरा हुआ नहीं मिलने वाला, लेकिन उसके बाद भी आप इंजॉय करते हो क्योंकि बैक टू बैक स्क्रीन पे कुछ ना कुछ होते रहता है। भाई सिर्फ दो घंटे की मूवी है तो बोर होने का टाइम नहीं मिलता। ऊपर से यार जोनाथन मेजर्स की परफॉर्मेंस भाई मानना पड़ेगा, मेरे हिसाब से एक्टर्स की परफॉर्मेंस इस मूवी का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पार्ट है। स्पेशली पॉल रड का चार्म आपको अच्छा लगेगा, लेकिन यार जोनाथन मेजर्स का कैंग सारे कैरेक्टर्स पर से लाइमलाइट छीन कर ले जाता है। लाइक लिटरली उनका जो स्क्रीन प्रेजेंस था वो बहुत ज्यादा अमेजिंग है। एंड जिस तरह से इन्होंने ही हू रिमेन्स के कैंग वेरिएंट से अपने आप को डिफरेंशिएट किया है वो देखना अमेजिंग था। बट मेरे अकॉर्डिंग अच्छे परफॉर्मेंस के ठीक ऑपोजिट था कैथरीन न्यूटन का परफॉर्मेंस। मतलब मैं यार फ्रैंकली बोलूंगा तो जितने भी इमोशनल सीन्स थे मूवी में उन सब में इन्होंने इतना बेकार परफॉर्म किया है कि बता नहीं सकता। सही में फादर डॉटर का जो केमिस्ट्री होता है, इमोशनल एंगल्स होते हैं, वो आपको इनके फेस पे भी नहीं दिखेगा, ना ही एज ऑडियंस आप फील कर पाओगे। बाकी मेरे अकॉर्डिंग इनको छोड़कर सारे एक्टर्स का परफॉर्मेंस अच्छा है। इफ आपने भी ऐसा फील किया है तो कमेंट में जरूर बताना। अब देखो एमसीयू की मूवी है तो विजुअल इफेक्ट्स, वीएफएक्स, इन सब की बात तो होगी। तो ओवरऑल जो क्वांटम रेल्म में इन्होंने दिखाया है वो बहुत ज्यादा अच्छा है। और सिंस वॉल्यूम का यूज किया गया है, मतलब जैसे मैंडलोरियन की शूटिंग हुई थी वैसे इस मूवी को भी शूट किया गया, तो रियल कैरेक्टर्स पे लाइटिंग वाइटिंग भी सही रहती है। लेकिन जब सीजीआई कैरेक्टर्स आते हैं तो वो थोड़े से बेकार जरूर हो जाते हैं। अब देखो क्वांटम रेल्म है तो पचास तरह के अजीब से क्रिएचर्स यहाँ दिखे हैं। साइड कैरेक्टर्स को तो हम लोग इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन भाई आप जब भी मॉडॉक को देखोगे तो आपको फील होगा कि भाई कुछ तो गड़बड़ जरूर है, कुछ अजीब सा जरूर लग रहा है। मतलब ये कैरेक्टर एनवायरनमेंट के साथ फिट ही नहीं हो रहा था, उसके फेस पे लाइटिंग भी थोड़ी अजीब सी थी। और सही बोलूंगा कि जब भी मैं मॉडॉक को देख रहा था तो मुझे हम्टी डम्टी की याद आ रही थी। लेकिन एक्सेप्ट अगर इन कुछ मिस्टेक्स को छोड़ दें तो सही में विजुअली मूवी बहुत स्टनिंग है। मतलब Ant-Man की मूवीज में इतना बड़ा सेटअप देखना, इतना बड़ा एनवायरनमेंट देखना मैंने तो इमेजिन नहीं किया था। जैसे ब्लैक पैंथर में वकांडा को पहली बार देखकर जो फीलिंग आती है, या फिर एक्वामैन जैसे मूवी में अटलांटिस को देखकर जो पहली बार फीलिंग आई थी, वैसे ही कुछ फीलिंग आपको क्वांटम रेल्म देख के मिलेगा। एंड एक्शन सीन्स की बात करें तो ठीक ठाक एक्शन सीन्स हैं, ऐसा कुछ स्टैंड आउट नहीं होता है। आप यहाँ बहुत सारे कैरेक्टर्स को एक साथ फाइट करते हुए देखते हो। Ant-Man कभी छोटा होता है, कभी बड़ा होता है, लेकिन असली मजा तभी आता है जब Ant-Man और कैंग का हैंड टू हैंड कॉम्बैट होता है। उस मोमेंट पे आप एज ऑफ द सीट पे रहोगे। अब अगर एमसीयू की मूवीज के हिसाब से बात करूं तो जैसा आप एमसीयू मूवीज में एक्सपेक्ट करते हो यहाँ भी वही होता है। कुछ कॉमेडी वन लाइनर्स थे जो कि शायद कुछ जगह नहीं भी होते तो चलता। जैसे भाई किसी की बेटी किडनैप हुई है तो लॉजिकली वो जोक तो नहीं मारेगा, लेकिन क्योंकि एमसीयू की मूवी है तो यहाँ वो जोक मारता है। तो हाँ, कहीं कहीं पे जहाँ जोक्स की जरूरत नहीं भी थी वहां जोक्स डाले गए हैं, लेकिन लव एंड थंडर में जैसा हुआ था वैसा यहाँ नहीं हुआ है। जोक्स का, कॉमेडी का ओवर यूज नहीं किया गया, बल्कि मैं बोलूंगा कि Ant-Man के प्रीवियस मूवीज से यहाँ ना के बराबर कॉमेडी है, जो कि इस कैरेक्टर के लिए बहुत ही मेजर टोनल शिफ्ट है। और यार जब भी स्क्रीन पे कैंग है तो कॉमेडी आसपास भी नहीं है। इस कैरेक्टर को पूरी तरह से सीरियस टोन में ही दिखाया गया है। फिर एमसीयू की मूवी से आप दूसरे प्रोजेक्ट से कनेक्शन एंड फ्यूचर का टीज एक्सपेक्ट करते हो, तो भाई यहाँ आपको वो भी मिलता है, वो भी नेक्स्ट लेवल का। मूवी के बीच में दूसरे मूवीज से उतना कनेक्शन तो नहीं दिखाया गया, लेकिन हाँ लोकी के सीरीज से थोड़ा कनेक्शन मिलता है। लेकिन यार जो एंडिंग में दो पोस्ट क्रेडिट सीन है ये बहुत ही अमेजिंग है। यहाँ आपको फ्यूचर का बहुत ही मेगा टीज मिलता है, गलती से भी पोस्ट क्रेडिट्स मिस नहीं करना, दोनों ही देखना। ओवरऑल अगर मैं अपना कंक्लूजन दूं तो Ant-Man and the Wasp Quantumania एक एंटरटेनिंग मूवी है। एमसीयू की मूवी से जो आप एक्सपेक्ट करते हो सब कुछ यहाँ मिलता है। हाँ, सब प्लॉट्स और ट्विस्ट की कमी है, स्टोरी प्रेडिक्टेबल है, लेकिन इन द एंड आपको मजा आता है। आपने ये मूवी देख ली है तो जरूर बताना कि 10 में से आप इसको कितने पॉइंट्स दोगे, और नहीं देखे तो यार कब देखने जा रहे हो। और हाँ, मैं इसका ending and post credit explanation video भी कल सुबह सुबह डाल दूंगा, वो मिस नहीं करना चाहते तो सब्सक्राइब कर लेना। एंड नीचे pocket fm का लिंक भी दिया हुआ है, डाउनलोड करके एक बार Shoorveer जरूर सुनना। कैंग द कॉन्करर की कॉमिक बुक ओरिजिन जानने के लिए ऊपर वाली वीडियो देखें, एंड गार्डियंस के न्यू ट्रेलर के हिडन डिटेल्स जानने के लिए नीचे वाली। मैं जल्दी और नए वीडियो लेकर आऊंगा। Till then be desi, be nerd.